हेलो एवरीवन, वेलकम बैक. तो आज का जो व्लॉग है ना, वो मैं मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ। अभी सुबह का आठ बज रहा है और मैं लग गई हूँ ब्रेकफास्ट बनाने में। तो सबसे पहले मैं दाल चढ़ा दी हूँ, क्योंकि दाल ना पकने में बहुत टाइम लगता है। और उसके बाद सारे वेजिटेबल्स कट करके उसमें ऐड कर दूँगी और इसे तीन से चार सीटी लगवाऊँगी। दूसरी तरफ मैं चटनी की तैयारी कर लूँगी। तो चटनी बनाने के लिए ना एक कढ़ाई में मैं दो टेबलस्पून तेल डाल दूँगी, फिर उसमें जीरा ऐड कर दूँगी। और यहाँ पर ना मैं प्याज, टमाटर, मिर्ची सबको बड़े-बड़े पीस में काट के रखी हुई हूँ, तो उसको डाल दूँगी इसके बाद। और इसमें लहसुन दो से तीन कलियाँ डाल देंगे और थोड़ा सा मैं इसे भूनूंगी। प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाना चाहिए और जो टमाटर है ना हल्का सा गलने टाइप से हो जाना चाहिए। उस स्टेज पे मैं यहाँ पर भुना चना ऐड कर दूँगी। अगर आपके पास भुना चना नहीं है तो जो चना दाल होता है ना उसको फिर आप स्टार्टिंग में ही जीरा के साथ ऐड कर दीजिएगा। साथ ही साथ मैं बाकी भी काम फिनिश करती जाऊंगी। जैसे सुबह से दूध आया हुआ है तो उसको गर्म करना है, तो वो भी गर्म करने के लिए मैं चढ़ा दूंगी। तो यहाँ पर ना प्याज और टमाटर भी ठंडा हो गया है, तो इसको भी मैं जार में डाल लूँगी और नमक ऐड करके इसको पीस लूँगी। चटनी को ना मैं तुरंत ही शिफ्ट कर लूँगी एक बाउल में और ये जो जार है इसको इमीडिएटली मैं पानी से ही धो लूँगी। तो इसको ना रखना नहीं चाहिए धोने के लिए, मतलब इमीडिएटली आप धो लीजिए। साबुन साबुन से धोना ज़रूरी नहीं है, आप पानी से भी धो दीजिए। ये सब छोटी-छोटी चीज़ करने से ना हमारा जो जार है ना उसका लाइफ बढ़ जाता है। इधर मेरा सांभर भी बन चुका है, तो चलिए दोनों में चटनी और सांभर दोनों में तड़का लगा लेते हैं। तो बस वही सिंपल सा तड़का लगाने वाली हूँ मैं, जीरा, राई, करी पत्ता, मिर्च और ये सब चीज़। और उस और ना ये तड़के में ही ना मैं या मसाला पाउडर जो होता है ना, सांभर मसाला पाउडर, इसको मैं थोड़ा हल्का सा फ्राई कर लूँगी और उसके बाद सांभर डालूँगी। इससे ना टेस्ट अमेजिंग आता है, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। नॉर्मली तो पोहा, उपमा मतलब क्विक वाला रेसिपी ही बनता है, लेकिन जिस दिन डोसा और इस टाइप का कुछ मुझे बनाना रहता है ना, तो मैं ट्राई करती हूँ कि जल्दी से जल्दी ही स्टार्ट कर लूँ, जिससे कि टाइमली सब कोई ब्रेकफास्ट कर पाए। मुझे ना खाना बनाने से ज़्यादा क्या बनाना है सोचने में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। आप बताइएगा आपके साथ भी ऐसा होता है क्या? कुछ टाइम से ना मैं शुरू की हूँ प्लानिंग करना, तो एक दिन पहले ही रात में बैठकर मैं प्लानिंग कर लेती हूँ कि ब्रेकफास्ट क्या बनाना है, लंच क्या बनाना है और डिनर में क्या रहेगा। तो उससे काफ़ी इजी हो गया है और मेरा जो नेक्स्ट डे रहता है ना बहुत ही ज़्यादा स्मूथली जाता है।
मेन है जब बच्चे लोगों का वेकेशन भी है, वो लोग पूरे टाइम घर पे है ना तो हम लोग को प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फिर हम लोग टाइम भी दे सकते हैं बच्चे लोगों को। जैसे मेरी अनुषा है ना, वो बहुत बात करती है मुझसे तो I make sure कि मैं इस तरीके से प्लान अपना करूँ कि पूरा काम भी मेरा ख़त्म हो जाए और अच्छा खासा क्वालिटी टाइम मैं उसको दे सकूँ। और सच बताऊँ तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है अपने बच्चों लोगों के साथ टाइम स्पेंड करना। तो अब चटनी में भी तड़का लगा लेती हूँ। बस वही सिंपल सी राई, करी पत्ता, मिर्ची का मैं तड़का लगा लूँगी। तो सांभर और चटनी तो बन के रेडी हो गई है।
तो बस अब डोसा ही बनाना है तो उसके पहले मैं किचन को थोड़ा सा साफ़ कर दूँगी। मतलब जो सामान जहाँ है उसको वापस से वहाँ रख दूँगी, जिससे कि मुझे स्पेस मिल जाए बाकी काम करने में। अगर मेरा किचन मेस रहता है ना तो उतना प्रोडक्टिव होकर मैं सोच ही नहीं पाती हूँ कि नेक्स्ट मुझे क्या करना है। इसीलिए इमीडिएटली मैं टाइडी अप करती रहती हूँ।
अब चलिए डोसा भी बना लेते हैं। तो ये जो डोसा है ना, ये मैं अनुषा के लिए बना रही हूँ तो इसको ना मैं कोन शेप दे दूँगी। तो उससे क्या होता है ना कि बच्चे लोगों को थोड़ा सा इंटरेस्ट आता है खाने में। तो थोड़ा बहुत ऐसा चेंजेस कर लो ना तो बच्चे अच्छे से खा लेते हैं। तो अनुषा का तो हो गया है ब्रेकफास्ट, अब हस्बैंड भी आ गए हैं खाने के लिए तो उनको भी मैं सर्व कर दूँगी। तो ये है मेरा ब्रेकफास्ट। तो यहाँ पर हम सबका नाश्ता हो चुका है तो एक बार फिर से अच्छे से मैं किचन को वाइप कर लूँगी।
मैं ना दो टाइम चाय पीती ही पीती हूँ, एक तो सुबह तो सुबह वाला जो चाय रहता है ना, वो पीते पीते आदमी यही सोचता रहता है कि मतलब कि अभी नाश्ता बनाना है, जल्दी से काम मतलब नाश्ता सबको दे दूँ तो वो एक सुकून वाली चाय तो नहीं होती है। लेकिन जब ब्रेकफास्ट के बाद जब पियो ना तो बहुत आराम से एकदम मतलब कि लगता है कि हाँ सबका ब्रेकफास्ट हो गया, लंच के लिए अभी टाइम है तो एकदम आराम से बैठ के रिलैक्स होके चाय पीने में मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ ही साथ मैं नींबू पानी भी बनाकर फ्रिज में रख दूँगी, जिससे कि वो ठंडा होता रहे तो बाद में हम लोग पी लेंगे। थोड़ा तो गर्मी पड़ने लगी है इधर भी तो मतलब बारह एक बजे के करीब ना कुछ ठंडा पीने का मन करता है तो उसके लिए एक ऑप्शन रहता है हेल्दी तो ये सब मैं बना कर रख देती हूँ। तो इधर चाय बनाते बनाते ना मैं कबर्ड को खोल के देखती जा रही हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है उसको साफ़ किए हुए और काफ़ी मेस हो रखा है तो वही सोच रही हूँ कि कैसे करूँ, कब करूँ। तो इधर ना अभी चाय बनने में टाइम था तो मैं सोची चलो ऑयल फिल कर लेते हैं। बॉटल्स मैं कल ही साफ़ कर दी थी तो सूख भी गया था तो वही फिल कर दूँगी। तो जब भी मैं किचन में रहती हूँ ना तो मेरा ट्राई यही रहता है कि जितना से जितना काम मैं ख़त्म कर लूँ तो उससे क्या रहता है ना कि आपका टाइम सेव होता है। तो यहाँ पर मेरी चाय भी बन गई है और चलिए इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक अपना खूब सारा ध्यान रखिए।